Welcome back guys, आज हम लोग डिस्कस करेंगे regestrone cr 10 mg की टैबलेट के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिना किसी देरी के। तो गाइस, सबसे पहले तो हम लोग ये डिस्कस करते हैं कि ये जो टैबलेट है ये किस चीज़ की दवाई है। तो देखिए, ये जो दवाई है, ये जो मेडिसिन है, ये हार्मोनल मेडिसिन होती है। इस गोली के अंदर जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है, जो साल्ट है, वो होता है नॉर्थिस्ट्रोन, जो कि आपको 10 mg में मिलता है। ये टैबलेट आपको कंट्रोल रिलीज फॉर्मेशन में आती है। इसका मतलब ये है कि ये जो गोली है ये धीरे धीरे डाइजेस्ट होती है, शरीर इसको धीरे धीरे पचाता है, जिससे आपको इस टैबलेट के कम से कम साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं और इसका जो आउटकम है, मतलब जिस पर्पस के लिए आप लोग इस टैबलेट को यूज़ कर रहे हो, वो बहुत ही अच्छा आउटकम आपको मिलता है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। फिर बात आती है कि इस गोली को यूज़ क्यों करते हैं। तो देखिए, ये जो गोली है नॉर्थिस्ट्रोन जो टैबलेट है, ये फीमेल बॉडी में पाए जाने वाले प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का एक सिंथेटिक वर्जन है। मतलब फीमेल बॉडी में तो वैसे काफ़ी सारे हार्मोन होते हैं, लेकिन जो फीमेल हार्मोन है प्रोजेस्ट्रॉन, ये गोली प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन को रिप्लेस कर देती है। जो फीमेल बॉडी में नेचुरल प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन होता है वो अंडेदानी में बनता है, मतलब ओवरीज प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन को बनाती है। लेकिन किसी वजह से अगर अंडेदानी में रसोली हो जाती है, पानी वाली रसोली, या फिर PCOD, PCOS, follicular cyst, chocolate cyst, या अंडेदानी अपना काम प्रॉपरली नहीं कर रही है, तो इसके कारण प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का जो लेवल है वो बॉडी में कम हो जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप महिला को या तो Periods आना बंद हो जाते हैं, या Periods में इरेगुलरिटी देखने को मिलती है, या Periods के समय कम ब्लीडिंग होती है, या फिर जब Periods आने वाले होते हैं तो Periods आने से पहले महिला को पीएमएस के साइनो सिम्टम्स बहुत परेशान करते हैं। Periods के टाइम पेन बहुत ज़्यादा रहता है। हो सकता है कि Periods में हैवी ब्लीडिंग देखने को मिले और हो सकता है कि Periods की ब्लीडिंग बहुत दिनों तक चले। इसके अलावा बारी बारी मिसकैरेज होना, या फिर आप लोगों को कम दिनों की प्रेगनेंसी में ब्लीडिंग होना, या कंसीव ना कर पाना, ये भी प्रोजेस्ट्रॉन के कम लेवल के कारण होता है। फिर जब आप लोग इन सभी परेशानियों के कारण, इनमें से कोई सी भी परेशानी के कारण जब आप लोग अपने डॉक्टर से कंसल्ट करते हैं तो हम लोग आपकी पूरी मेडिकल हिस्ट्री लेते हैं, और जब हमें पता लगता है कि ये परेशानियां होने का कारण प्रोजेस्ट्रॉन का कम लेवल है, तब हम लोग आपको इस प्रोजेस्ट्रॉन के हार्मोन को रिप्लेस करने के लिए इस गोली को लेने की एडवाइस देते हैं। तो ये तो बात हुई कि हम लोग इस गोली को देते क्यों हैं, किस वजह से देते हैं। तो देखिए, अब बात निकल कर आती है कि इस गोली का जो यूज़ है वो किन किन कंडीशन में किया जाता है। तो सामान्यतः इस गोली का जो यूज़ है वो Periods को रेगुलर करने के लिए, अगर आपके Periods आ नहीं रहे हैं उसको लाने के लिए, Periods को डिले करने के लिए, अगर Periods के बीच में आपको बारी बारी स्पॉटिंग हो रही है, ब्लीडिंग हो रही है, तब यूज़ करते हैं। हैवी ब्लीडिंग को रोकने के लिए भी करते हैं। इसके अलावा अगर आपको Periods के टाइम पेन बहुत ज़्यादा रहता है तब हम लोग इस टैबलेट को यूज़ करते हैं। अगर आपके Periods के टाइम आपको बहुत कम ब्लीडिंग होती है तब भी हम लोग इस टैबलेट का यूज़ करते हैं। इसके अलावा अगर आपको ब्रेस्ट कैंसर की संभावना बहुत ज़्यादा है उसके रिस्क को कम करने के लिए भी यूज़ करते हैं। सर्वाइकल कैंसर का रिस्क अगर है तो उसके रिस्क को कम करने के लिए भी हम लोग इस टैबलेट का यूज़ करते हैं। इसके अलावा इस टैबलेट को as a birth control pill के रूप में भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं अगर आप लोग इस टैबलेट के साथ ईस्ट्रोजन टैबलेट का यूज़ करते हो। तो इसके बहुत सारे यूज़ होते हैं। ये कोई नॉर्मल गोली नहीं है, ये एक हार्मोनल गोली है जो कि आपकी मेडिकल कंडीशन पर डिपेंड करता है कि इस गोली को किस पर्पस के लिए यूज़ किया जा रहा है। तो मान लो कि अगर किसी लड़की को या महिला को Periods नहीं आ रहे हैं और हमने ये रूल आउट कर लिया है कि आपको प्रेगनेंसी नहीं है, तब हम लोग इस टैबलेट को कैसे यूज़ करेंगे। तो देखिए, यूजली ऐसी कंडीशन में हम लोग इस गोली को सामान्यतः दिन में दो बार लेने की एडवाइस देते हैं, खाना खाने के बाद पानी के साथ। यहाँ पर आपको एक बात का हमेशा ध्यान रखना है कि इस गोली को खाना खाने के बाद पानी के साथ ही लेना है। अगर आप लोग इसको बिना खाए पिए लेते हैं तो आपको नोजिया, वोमिटिंग, सिर में दर्द होना, पेट में दर्द होना जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। तो इसको खाना खाने के बाद पानी के साथ लेना होता है। पाँच दिनों तक सुबह शाम इसकी डोज रहती है। फिर बात आती है कि इस टैबलेट को लेने के बाद Periods कब आएंगे। तो जैसे ही आप लोग इस टैबलेट का कोर्स पूरा कर लेते हो तो आपको जो Periods हैं वो एक से दस दिन के बीच में आ जाते हैं। फिर अगली बात आती है कि इस टैबलेट को लेने के कौन-कौन से साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। तो देखिए, अगर आप लोग इस टैबलेट को आपकी मेडिकल कंडीशन के अकॉर्डिंग ले रहे हैं डॉक्टर की एडवाइस से, तो आपको इस टैबलेट के बहुत ही कम साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिलते हैं। लेकिन स्टिल इस टैबलेट को लेने के साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। इनफैक्ट किसी भी मेडिसिन को आप लोग ले लो, चाहे वो एलोपैथिक की मेडिसिन हो, चाहे वो होम्योपैथिक की मेडिसिन हो, चाहे वो आयुर्वेदिक मेडिसिन हो, चाहे वो यूनानी मेडिसिन हो या आप लोग घरेलू उपाय भी कर रहे हैं, तब भी आपको इन सभी चीज़ों के कारण साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं अगर आप लोग अपनी सिचुएशन के हिसाब से ये सभी चीज़ें नहीं लेते हैं तो। तो शॉर्ट टर्म के लिए, जैसे पाँच दिन के लिए अगर आपने इस टैबलेट को यूज़ किया तो आपको सिर में दर्द हो सकता है, उल्टी जी कच्चा हो सकता है, पेट में दर्द हो सकता है, वाइट डिस्चार्ज हो सकता है, बैक पेन हो सकता है, डिजीनेस, चक्कर, घबराहट, बेचैनी, ये सब आपको परेशानियां हो सकती हैं। लेकिन शॉर्ट टर्म के लिए ले रहे हो, मतलब पाँच दिन के लिए ले रहे हो ये दवाई, तो आपके ये जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं अपने आप ख़त्म हो जाते हैं आने वाले पाँच से दस दिन के बीच में। लेकिन अगर आप लोग इस टैबलेट को बारी बारी यूज़ कर रहे हैं, इसका मिस यूज़ कर रहे हो, अपनी मर्जी से इस टैबलेट को ले रहे हैं, तो फिर आपको ये टैबलेट अगर सूट नहीं करेगी तो इसके साइड इफ़ेक्ट्स आपको देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि अंडेदानी में रसोली होना, पीरियड्स में इरेगुलरिटी होना, आपको या तो ब्लीडिंग होगी नहीं, या फिर लाइट ब्लीडिंग होगी, या फिर हैवी ब्लीडिंग होगी। इसके अलावा आपके पीरियड्स आना बंद हो सकते हैं, आपके फेस पर बाल आ सकते हैं, आपके अंदर मेल हार्मोन इंक्रीज हो सकता है। इसके अलावा भी काफ़ी सारे साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं अगर आप लोग इस टैबलेट का मिसयूज़ करते हैं। आगे हम लोग डिस्कस करते हैं कि इस टैबलेट को किन लोगों को यूज़ नहीं करना होता। तो अगर आपको नॉरेथिस्टेरोन इंग्रेडिएंट से एलर्जी रिएक्शन है तो आपको ये टैबलेट यूज़ नहीं करनी है। अगर आपको प्रोजेस्टिन ग्रुप की मेडिसिन से एलर्जी है तो आपको ये टैबलेट यूज़ नहीं करनी है। इसके अलावा अगर आप लोग कोई स्टेरॉयड थेरेपी ले रहे हैं या फिर आपको कोई क्लोटिंग डिसऑर्डर है या ब्लड डिसऑर्डर है, क्लोटिंग डिसऑर्डर जैसे थ्रोम्बोफीलिया या फिर आपको डीवीटी है, तो भी आपको ये गोली नहीं लेनी है। अगर आपको हार्मोनल इश्यूज़ हैं जैसे थायराइड, पीसीओडी, पीसीओएस या अंडेदानी में रसोली है, तो भी आपको ये गोली हमेशा डॉक्टर की कंसल्टेशन के बाद ही लेनी है। ब्रेस्ट फीडिंग के टाइम आप लोग इस गोली का यूज़ कर सकते हैं। प्रेगनेंसी के समय अगर आप लोग इस गोली का यूज़ करते हैं गलती से, तो इस गोली का यूज़ प्रेगनेंसी पर कोई बुरा नहीं पड़ता है, लेकिन यूजली हम लोग इस गोली को प्रेगनेंसी के समय लेने की एडवाइस नहीं देते हैं, ठीक है। लेकिन बाय चांस अगर गलती से आप लोग इस गोली को खा लेते हैं और बाद में अगर आपको पता लगता है कि आपको कंसीव हो गया है, तो डरने वाली कोई बात नहीं है, क्योंकि ये एक प्रोजेस्ट्रिन ग्रुप की ही मेडिसिन है, ठीक है। और जो प्रोजेस्टिन हार्मोन है वो प्रेगनेंसी को सपोर्ट करता है, लेकिन प्रेगनेंसी में इस गोली को लेने की हम लोग एडवाइस यूजली नहीं देते हैं। तो ये था आज का हमारा topic regestrone C R ten M G की टैबलेट के ऊपर। आशा करता हूँ इस वीडियो में दी गई जानकारी आप लोगों के लिए काफ़ी यूजफुल और बेनिफिट रही होगी। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए stay healthy, stay fit. Thanks for watching this video.